प्लागिर रस प्री कॉंटेंट होना वो भी AI प्लाटफॉर्म की हेल्प से यह कोई easy task नहीं Hi everyone, welcome back to our YouTube channel YouTube Mantra and I hope you all are doing great guys चैसागी मैंने बताया कि प्लागिर रस प्लाटफॉर्म की हेल्प से कोई easy task नहीं है लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद यह आपको easy लगने वाला है क्योंकि ऐसे टूल्स और प्लाटफॉर्म आपके शार शेयर करने वाली हूँ जहां से आप सभी create कर सकते हो In fact, plagiarism check भी कर सकते हो और वापस से उसे आप सभी जो है अपने हिसाब से content जो है बना सकते हो वो भी plagiarism free कैसे यह सारी शीचे possible है क्योंकि अभी के टाइम में आपने चाट, GPT, Google, BART और बहुत सार AI platform यूज़ कर रहे है content create करने के लिए लेकिन वो अपने website या कहीं भी genuine जगा education purpose के लिए हम लोग ऐसे search नहीं कर सकते या publish नहीं कर सकते जहां पर Google उसे rank नहीं करे क्योंकि आपने AI content लिखा है तो obviously उसे Google rank तो नहीं करने वाला है और वो गो rank में नहीं आ रहा है तो फिर वैसे content का क्या फाइदा जो catchable या फर searchable ही नहीं है तो अब इसके क्या आपके demerits और merits होने वाले है इसके लिए बात करेंगे pros, cons दोनों के बारे में लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले भी बात करने वाले हैं वैसे लोगों के बारे में जो लोग affiliate marketing के skills सीखना चाहते हैं affiliate marketing के through earning करना चाहते हैं आपके लिए एक अच्छी opportunity है तीन दिनों का free workshop है affiliate marketing का जिसके link आपके लिए description box में drop की गई है kindly check करो तीन दिनों के free workshop में आप cover up करोगे strategy, concept, tactics, implement कैसे करना है affiliate marketing को free of cost है, register करना चाहते है तो name, mail ID, phone number एंडर करके आप से भी कर सकते हैं back to us रहेंगे चार्ट GPT पे चार्ट GPT से definitely मैं आपको बहुत सारी videos दिखाई हैं जहां से content create करना है लेकिन plagorism आपको check करके नहीं लिखा और आप मैं आपको live दिखाऊंगी कैसे plagorism आप सभी check कर सकते हो चेक करते हैं कि साथ उसे classic plagorism free content आपको बनाना है वो भी बताने वाले हैं तो चलो भी हम इस video को शुरू करते हैं क्योंकि video को ज़्यादा नंबा नहीं करेंगे ताकि आप सभी सारे process को समझ चाओ उससे पहले आपको बस एक काम करना है चानल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक कर देना नोडिफिकेशन बेल भी प्रेस कर लेना चलो अब शुरू करते हैं चाट जीपीटी content चाट जीपीटी जितना easy दिखता है इतना है नहीं और अभी हम लोग यहां से content use तो करते हैं तो यहां पर मैं आपको एक content search कर लिखाते हूं what is the result of marketing तो यहां पर basically मैंने क्या search कर रहे है write a content for website what is the result of marketing and how it works यह मैंने example दिखाने के लिए आपको search किया है चाट जीपीटी content to create करता है लेकिन हम लोग किसे अपने website के लिए use कर रहे है तो यह बहुत simple तो नहीं होने वाला है और यहां पर plagiarism free जिसको बोलते plagiarism free है या नहीं है content यह check करना बहुत important हो जाता है क्योंकि वो अगर detect कर लिया तो आपका कोई भी काम नहीं आपका सारा काम खराब हो जाएगा तो अभी हम लोग कुया करेंगे जिसे यहां पर मैंने content जो है इसे इस title भी जनुआ कर आप इस पूरे content को अपने content को अभी कर सकते है है आप इस content को मैंने copy कर दिया अभ चेक कर कर लिए मैं प्लागरism checker पर इसे जाकर चेक करूंगी किसमें कितना plagiarism है तो यहां पर check करने के लिए simply कुछ नहीं, यहां पर हमें content को post करना होता है तो यहां पर content को मैंने बस publish कर दिया, बल्लाब पेस्ट किया है अब यहां से इसका मैं check करने वाली हूं कि कितना क्या आने वाला है यहां से आप सभी को कुछ नहीं, I am not a robot, यहां से आपको fill up करना है, check plagiarism पर आना है और यह platform स्टार्ट कर देगा, check करना यहां पर मैंने ना जो है guys, half content ही paste किया था, उसके basis पर result जो आया है आपको यहां पर content लिख सकता है, 97% unique है और 3% plagiarism है यहां पर, क्योंकि मैंने half content ही यहां पर paste किया, अगर आपको यहां पर पूरे content को check करोगे, तो आपका plagiarism रीर जो है, आराउंड 40-50% तो जाने वाला यहां पर हो सकता है, उससे ज्यादा भी हो सकता है यहां पर यहां पर यह question mark आता है कि यह content अगर इसमें प्लागिरिस्म है तो आपको कोई भी content जो है यूज करना चाहिए, अब question mark क्या है कि यहां पर कैसे आप इस content को use कर सकते हो, कैसे plagiarism free बना सकते हो, तो इस question पर हम लोग आ जाते हैं, यहां पर मैंने आपको check करके बताय लेकिन इसे plagiarism free बनाना है तो आप सभी यहां से use कर सकते हो, रेफरेजिग तूल का, यह भी काफी ज़गा तरेंड कर रहा है, यह सारे प्लाफम सभी ट्रेंड कर रहा है, यह सारे प्लाट्फॉम्स अभी ट्रेंड कर रहाएं, अब यहां में कुछ नहीं करना होता हमें है यहां पर आपने तरीके से एक नए तरीके से यहां पर आपकी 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 आपने तरीके से यहां पर आपकी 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 you can be sure that people will find your website they look for pertinent terms अभी कुछ ऐसे language है कि जो audience हमारी इस content को पढ़ने आयना उन्हें समझ में भी आया है वो तरेक्ट यहां से निकल जाए अब इस साइट से चार्जी पिठी ने जो content को प्रेट हिया था वो काफी easy है आप खुद परके देख सकते हो SEO involves optimizing a website's content, structure, technical aspects to rank higher in search engine results the organic approach ensures that website gains visibility when users search for relevant keywords so guys यहां पर यह तो बहुत easy लग रहा है लेकिन आपर pertinent terms है for natural strategy है, entails optimizing है, अब audience इतना search तो नहीं करने वाली है तो कैसे आप इसको use करोगे, क्योंकि कहना कही है बाउंस रेट में तो फिर यह content आपका फस जाएगा और यह degrade हो जाएगा, degrade जाएगा तो आपका obviously content नीचे जाएगा अगर आपका content boost नहीं हो रहा है, catchable नहीं है तो कोई फाइदा ही नहीं है तो इसके लिए आप एक platform में आने वाली है, जहां से आपका most of the काम आसान होने वाला है और अभी के time में AI detection tool भी आ चुका है तो यह actually में guys AI detector है, AI detector का हमनों use करने वाला है AI detector pro अब आप सोच रहोगे कि एक तरीके से में आपको AI से content लेकना भी बता रही हूँ और AI detector pro के बार में बता रही हूँ तो यह किस तरह के platform है, तो AI detector जो pro है guys, यहां पर आपका content जो है आप चेक भी कर सकते हो और यहां से आप अपना एक अच्छा AI plagiarism free content generate भी कर सकते हो उसके लिए आपको यहां पर login करना होगा, ID, password यह सारी चीज़े इंटर करते हो यहां पर आपके mail पर एक verification mail भी आएगा, आपको यहां से simply यहां पर login करने के लिए verify भी करना होगा, verify कर लेना और इसके बाद डिरेक्ट आप लोग आजाओगे डैशबूट पर यहां पर zero AI generated or zero human writing content लिख रहे हैं, मैं आपको starting से platform को use करके लिए आपको यहां से new report पर हमें click करना और अपने paste content को यहां पर paste करना है आपको यहां से करने वाले है, content अब हमारा content है, इसज़ आपको यहां से copy करने के वाद वापस आचाहेंगे, आपको यहां पर और और इससे कर देंगे paste अब यहां पर मैंने अपना content paste करते है आपको यहां से analyze पर क्लेप करोगे लेकिन यहां पर आपको 4% दिख रहा है कि यह AI plagiarism free नहीं है तो यहां से आपको जो भी content देखेगा जिसमें भी आपको yellow marking या red marking यहां से दिख रहा है तो आप उसे वापस यहां से suggest पर click करते हो अब जिससे suppose इस para में हमारा yellow या red marking है तो आपको क्या करना है इस content को यहां से आपको copy कर लेना है फिर यहां पर suggest पर आजाना है suggest पर click करोगे तो यहां पर scroll down करोगे यहां पर आपको suggestion बग जाएगा और जब तक यह आपको यहां से green नहीं होना आप alternative paragraph यूज नहीं कर सकते है अगर green नहीं है तो आप बार बर suggest पर click कर सकते हो यहां पर जैसे इतनी बार suggest पर click लड़ोगे एक नया paragraph आएगा अगर red या yellow है तो आपको उसे यूज नहीं करना है यह feature आप यहां पर यूज कर सकते हो इसके लावा अगर आपने नया content create किया है तो उसे आप यहां से वापस से यहां पर आपको re-scan भी कर सकते हो यहां पर आपको re-scan का भी option मिल जाता है फिर आपको यहां पर copy, suggest यह सारे option भी मिल जाते हैं इस platform और यहां पर आपको clearly दिख रहा है कि हमारे यहां पर जो probability है वो AI की वो 4% है अब यहां से हमनों कोई content को निकाल के देखते हैं अब जै view what is affiliate marketing अब यहां से content को मैं copy कर लूगी और वापस से आजाओंगे आपर यहां से content मुझे चाहिए नहीं तो आपसे dashboard पर आजाएंगे और यहां से new report पर आएंगे पहले तो back आ जाते हैं और यहां से आपको दिख रहा है AI generated यह भी आपको यहां पर options दिख रहे हैं तो यहां पर यहां पर content को यहां पर paste कर देंगे और यहां से analyze पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हो probability जो है यहां पर AI की वो 94% दिख रही है अब इसको हमनों को यह पर क्लिक कर लेंगे और यहां से suggest पर आ जाएंगे यह AI detected 94% दिख रहेंगे और देखते हैं कि यहां पर हमारा content यहां पर भी नहीं आया तो वैसे content जब आपको यहां पर green होता वा देखिया आप इस platform को use कर सकते हो next यहां पर आपका तारे आप जो भी words कर रहे है यहां से change क कर सकते हो हो सकता है ऐसा in case की suggestion में जो आपको यहां पर जिते भी पैरा जो है आप search करना चाहरे हो change करना चाहरे हो तो किसी का वो turn green नहीं भी हो तो आप अपने हिसाब से एक तो पैरा का content जो है वापस से लिखने लेना लिखने के लिए आपको कुछ नहीं करना आप सभी को कर सकते हो या फिर Google से word meaning वेगरा थोड़े meanings वेगरा चेंज करके भी अपना content लिख सकते हो लेकिन यह platform जो है आपका जो editing यहां पर दिख रहा है probability of 94% यह suggestion section जो है आपका बहुत हिल्प करता है बार-बार इस पर click करके अपने सारे paragraph का meaning यहां से change कर सकते हो लेकिन make sure वो green हो जहां पर sign आपका green हो इस तरह के का वही content आपको use करना है इसके लब नया content जब भी लाओ आप उसे वापस से यहां से re-scan कर सकते हो copy करके कहीं और use कर सकते हो तो यह platform जो करके अगर आपको use करना है professionally तो आप इसका premium version भी ले सकते हो कुछ बजट हो तो आप इसका premium version ले ले है और आप इसे improve भी कर सकते हो तो आप सभी content चार्जी पीटी या Google बार से ले रहे हो तो आप सभी AI detection pro यानि detector pro का use कर सकते हो प्लागरिस्म आप सभी वापस से आकर यहां पर चेक कर सकते हो और एक content free अपना जो है प्लागरिस्म फी content जो है ready कर सकते हो so I hope guys की यह concept clear हुआ हो so guys AI detector pro एक ऐसा platform है जोहां से आप सभी प्लागर्स चेक कर सकते हो साथी साथ आप सभी उस content को वापस से recreate कर सकते हो suggestion वाला button मैंने आपको बताया red और yellow mark चेक कर लेना है जब तक वो green नहीं हो जाया तब तक आपको use नहीं करना और अगर एक बो पैरा नहीं भी हो रहा है तो से rewrite कर सकते हो आप सभी grammarly की help से कर लोगर आपको English इतनी अच्छी नहीं आती है meanings वगेरा चेंज कर लो और उससे आप सभी अपने एक नया content create कर सकते हो refresh करने का option है तो जल्दी पढ़ा नहीं जा सकते हैं समझा नहीं आ रहा है तो यह method आप use कर सकते हो content create करने के लिए और ज़्यादा अगर आपको use करना है तो अगर आपका बजल्ट है तो आप सभी AI Detector Pro का premium version भी यूज़ कर सकते हो और तो फीस से भी almost आपका सारा कान हो जान भी गर देरा मिलते हैं आप सुभी से बाइबाई टेक कियर और अल